बहुत टाइम हो गया कोई Anime मूवी या Anime सीरीज देखे हुए। लास्ट जो मैंने एक Anime मूवी देखी थी वो थी अटैक ऑन टाइटन का लास्ट पार्ट आया था। मैंने उसका Review तो नहीं किया लेकिन मैंने उसको देख लिया था जिस दिन वो रिलीज हुई थी India के अंदर, या फिर जैसी मुझे वो देखने के लिए मिली थी मैंने उसको देख लिया था। काफी ज्यादा मजा आया था। खैर उसके बारे में हम फिर कभी किसी अलग वीडियो में बात करेंगे। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, देखिए Hindi डब के अंदर जैसे ही crunchyroll के अंदर आपने देखा होगा ऑफिशियली जो है वो Hindi डब में आनी स्टार्ट हो गई है। crunchyroll पर आप जाके देखेंगे तो एक काफी ज्यादा मन था कि यार Hindi में कैसे Anime सीरीज आई है, उसके अंदर जो वॉइस है वो कैसी लग रही है, क्या मजा आ रहा है नहीं आ रहा है। ये मजा सबको देना चाहता हूँ। अगर ये अच्छी लगी, मतलब ये सीरीज के बारे में जब Review करेंगे तब आपको पता चल जाएगा। खैर तो इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं Tomo Chan is a girl करके एक Anime सीरीज है जिसके अंदर तेरह एपिसोड हैं। हर एपिसोड की जो लेंथ है वो तकरीबन 20 से 25 मिनट, जो एक एवरेज टाइम होता है एक Anime सीरीज के एपिसोड का, वही रखा गया। तो आप देख लेना कि तेरह एपिसोड को देखने में आपको कितना टाइम देना पड़ेगा इस सीरीज को। तो हम बात कर लेते हैं इस सीरीज की कहानी क्या होने वाली है। अगर आप इसके नाम को डिकोड करें तो आप समझ जाओगे कि इसमें एक्चुअल, देखो मैंने जब इसका नाम पढ़ा था तो समझ गया था कि इसके अंदर क्या कहानी हो सकती है, प्रिडिक्ट कर लिया था, काफी ज्यादा इंटेलिजेंट जो हूं। तो यहाँ पर जो एक टोमो करके एक लड़की है वो एक टॉमबॉय है। टॉमबॉय मतलब कि यार उसकी अपीयरेंस, उसकी वॉइस, उसकी हरकतें लड़कों जैसी हैं, वो लड़कों के साथ ही मतलब बड़ी पली बड़ी है। उसकी अपीयरेंस काफी ज्यादा एक लड़कों जैसी है, मजबूत है, स्ट्रोंग है काफी। अब उसको एक लड़का पसंद हो जाए जिसके बचपन का ही फ्रेंड होता है जुनिचिरो। अब ये बात बताना चाहती है जुनिचिरो को कि भाई वो उसको पसंद करती है, लेकिन उससे पहले जुनिचिरो को ये कन्विंस तो कर दे कि भाई वो टोमो जो है वो एक लड़की है। इसके लिए वो कोशिश करती है कि वो लड़कियों जैसी बात करे, लड़कियों जैसी हरकतें करे, लड़कियों जैसे कपड़े पहने, और इसमें उसकी हेल्प करती हैं उसकी दो दोस्तें, दो दोस्तें नहीं दो दोस्त उसकी हेल्प करती हैं। एक का नाम मैं भूल रहा हूं यहाँ पे, वो जो हंसती नहीं है, काफी ज्यादा मुझे वो पसंद आई, उसकी हरकतें, उसकी वो एक डार्क स्माइल मुझे वो बहुत पसंद आई है इस सीरीज के अंदर। अब जुनिचिरो को ये कन्विंस कर पाती है नहीं कर पाती है, क्या जुनिचिरो उससे प्यार करता है नहीं करता, उसके मन में क्या चल रहा है, ये सारी चीजों का सवाल, इन सारे सवालों के जवाब आपको इस सीरीज के अंदर मिलेंगे। आपको ये सीरीज देखनी पड़ेगी क्योंकि मैं कोई भी इंफॉर्मेशन ऐसी नहीं देना चाहता जिससे आपका इंटरेस्ट इस सीरीज के अंदर खराब हो जाए। खैर ये तो थी इसकी कहानी। अब बात करते हैं कि कितनी ज्यादा अच्छी है कितनी ज्यादा बुरी है। देखो अच्छी में तो देखो मैंने जैसे आपको बताया कुछ एक सीन जो है इस सीरीज के अंदर, या जो एक कैरेक्टर है जो टोमो का, जो एक टोमो की एक फ्रेंड होती है वो मुझे पसंद आए। कुछ एक Comedy सीन है वो ठीक ठाक लगे मुझे। बाकी सीरीज के अंदर जो कहानी है वो मुझे इतनी इंटरेस्टिंग नहीं लगी। मुझे ये काफी देर तक अपने साथ ये बांधे नहीं रखी क्योंकि यार इतना मजा नहीं आ रहा था सीरीज के अंदर। आप तेरह एपिसोड हैं इस सीरीज के अंदर, बार बार वही चीज हमें देखने को मिल रही है कि टोमो और जुनिचिरो के बीच में फाइट हो रही है, बिना वजह की हर बातों के ऊपर उनके बीच में फाइट हो जा रही है। वो इरिटेट करने लग जाती हैं। वो मतलब एक होता है ना कि हम एक बहुत बढ़िया एक ड्रामा या फिर एक सीरीज ऐसी देखनी है जिसमें हमें इमोशनल एंगल, या अगर आप प्यार दिखा रहे हो तो प्यार हमें बहुत अच्छे से देखने को मिले, या फिर आप उसके अंदर Comedy दिखा रहे हो तो वो Comedy बहुत अच्छे से देखने को मिले। तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, ना सही ढंग से कोई Comedy है, ना कोई सही ढंग से कोई इमोशनल एंगल इसके अंदर डेवलप किया गया है। करेक्टर डेवलपमेंट की बात करूं तो वो भी इतना मुझे कोई खास लगा नहीं। बस तेरह एपिसोड के अंदर थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत फ्लैश फ्लैशबैक में हमें देखने को मिलता है कि इनकी क्या कहानी है, इनकी दोस्ती कैसे हुई टोमो और जुनिचिरो की, तो वो हमें थोड़ा बहुत हमें देखने को मिल रहा है। दोनों एक दूसरे की केयर कैसे करते हैं ये थोड़ा बहुत हमें देखने को मिलता है। बाकी सीरीज में इतना इंटरेस्ट नहीं आता है। तो मुझे तो देखो स्टोरी वाइज या इसके एनिमेशन वाइज मैं बात करूं तो बहुत एक एवरेज मुझे ये कहानी लगी या Anime सीरीज लगी। जो मेन जो मेरा पर्पस था इस सीरीज को देखने का वो था इसके Hindi डब। तो Hindi डब कैसी है उसके बारे में बात करूं तो हाँ, Hindi डब पे भाई साहब ये बहुत अच्छी लगी मुझे। इसके जो करेक्टर के ऊपर जो वॉइस दी गई थी वो काफी ज्यादा बढ़िया थी। किसी भी करेक्टर पे ऐसा नहीं फील होगा कि यार ये वॉइस इसके ऊपर सूट नहीं कर रही है, वो सही लग रही थी उसके ऊपर। हाँ, हमें एक तरीके से Hindi डब के अंदर बहुत अच्छे से सेटिस्फाई करती है ये सीरीज। मेन पर्पस तो यार देखो मेरा Hindi डब के लिए ही इस सीरीज को देखना था। ये एक काफी टाइम से मैंने कोई सीरीज नहीं देखी थी, Anime सीरीज नहीं देखी थी, तो वो भी एक रिक्वायरमेंट पूरी होगी, और खासकर Hindi में देखनी थी वो भी रिक्वायरमेंट पूरी होगी। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए देखो इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा फाइव आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने सीरीज देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को ये सीरीज कैसी लगी। अगर नहीं देखी है, जस्ट टाइम पास के लिए कोई सीरीज देख रहे हो, Hindi डब में कोई ऐसी आपको सीरीज देखनी तो आप बेशक इस सीरीज को देख सकते हो। कोई भी वल्गर सीन नहीं है, कोई भी फालतू की चीजें इसके अंदर नहीं दिखाई गई है, एक साफ सुथरी सीरीज है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।